प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। बच्चों, स्वागत है आप सभी का फिर से मेरे YouTube channel Jareda online classes में। बच्चों, आज हम सभी हल करेंगे हमारे विषय सामाजिक ज्ञान शीतकालीन अवकाश का गृह कार्य, कक्षा है चार। तो बच्चों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी जल्दी से जाइए, लाल बटन दबाइए और सभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। दिनांक 4 जनवरी 2022 मंगलवार का गृह कार्य। पहला प्रश्न है, एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाने के लिए आप कौन-कौन से यातायात के साधनों का प्रयोग करते हैं? तो देखिए बच्चों, आप एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाने के लिए किन-किन यातायात के साधनों का इस्तेमाल करते हैं या प्रयोग करते हैं? तो देखिए, आप सभी यहाँ लिखेंगे कार, बस, मोटरसाइकिल, घोड़ा गाड़ी, घोड़ा गाड़ी, रेलगाड़ी, मेट्रो, साइकिल, हवाई जहाज, रिक्शा, ऑटो रिक्शा, बैलगाड़ी आदि। बच्चों, और कौन-कौन से साधनों का प्रयोग करते हैं आप सभी उनका नाम यहाँ लिखेंगे। अगला प्रश्न दो है बच्चों, किसी भी सफ़र में हमें किन-किन बातों का ध्यान रखना चाहिए? देखिए बच्चों, अगर हम कहीं सफ़र के लिए जा रहे हैं, ठीक है, तो हमें ऐसी किन-किन बातों का ध्यान रखना चाहिए? तो यहाँ आप सभी लिखेंगे, किसी भी सफ़र में हमें यातायात के नियमों को ध्यान में रखना चाहिए, ध्यान में रखना चाहिए। ठीक है बच्चों, अगला, किसी भी वाहन की खिड़की में हमें में हमें अपने शरीर का कोई भी अंग बाहर नहीं निकालना चाहिए।
अगला है बच्चों, सड़क पार करते समय हमें सड़क के दोनों ओर देखना चाहिए तथा ज़ेबरा क्रॉसिंग ज़ेबरा क्रॉसिंग से ही सड़क को पार करना चाहिए, पार करना चाहिए। अगला है बच्चों, किसी भी अजनबी से कोई भी चीज़ नहीं लेनी चाहिए लेनी चाहिए। और अगला, अपने सामान का स्वयं ध्यान रखना चाहिए। ठीक है बच्चों, तो इस तरह से मैंने आपको बताया है कि हमें सफ़र करते समय किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। तो इस तरह से बच्चों आप सभी को अपनी WORKSHEET को हल करना है। उम्मीद करती हूँ बच्चों सभी को अच्छे से समझ में आया होगा। बच्चों अगर आप सभी को वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक बटन दबा करके सभी वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और नीचे दिए कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट ज़रूर लिखकर बताएं कि आप सभी को वीडियो कैसा लगा। और जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी से जाइए लाल बटन दबाइए और सभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। आप सभी बच्चों का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।